इक्कीस और बाईस किलो दूध देती है मतलब
देखें बिल्कुल दो थन है यानी कि तीसरा थन आपको दिखाई नहीं देगा। सकते हो माथे की बनावट देख सकते हो जो आपने गाना सुना होगा भाई Solid Body यानी कि इस पशुधन को देख करके आपको लगता होगा बिल्कुल जितनी भी है ओरिजिनल है Solid Body है अठारह के जी दूध ला है दो दांत ने वो भी।
अठारह किलो दूध दो दांत में दो दांत में।
तो ये देखें ये एक एक फीट का जो गैप बोलते हैं वही बना कर और राजू करौली भी भाई इधर आए हुए हैं। राजू भाई
मान के चलो आप पाँच दस गाँव हमको एक आध निकल लाख रुपया लगा दिया था।
तेरह लाख।
और यो बंदो तेरह लाख में टूटे को ना।
तो ये देखें भाई ये इतना तगड़ा पशुपालक के आज Parveen Murrah Farm चैनल के पास पहले बार आए प्रदर्शनी में।
ये रोहतक Champion भी हाँ रोहतक Champion बना जी।
तो ये कौन सी नस्ल है ये?
हाँ प्रदर्शन ये गद्दी नस्ल है जी।
गद्दी नस्ल।
गद्दी।
और वो वाली?
वो भी गद्दी है जी।
अच्छा वो थोड़ा डॉग का शौक है वो भी काफी खुश हो गए होंगे आज इसे Parveen Murrah Farm चैनल पे ऐसे ऐसे।
थोड़ा अल्लाह
नमस्कार पशुपालक साथियों, मैं प्रवीण फौजी आपके अपने YouTube channel Parveen Murrah farm पर आपका स्वागत करता हूँ। भाई दोस्तों आज की वीडियो भाई गोरिया गांव से लेकर के आए हैं और काफ़ी खुशी होती है ये बताने में आप लोगों को जो आज पशुधन दिखाएंगे बड़ा खास पशुधन है, यानी कि आप भी देखोगे तो ये लगेगा हाँ भाई वाकई में ही कोई पशुधन है। और इससे पहले भी आपने भाई एक और वीडियो कवर करी थी जो राजू करौली के पास है, तो उसके गांव के पास ही ये गांव पड़ता है गोरिया। तो राजू भाई का भी आपने पशुधन देखा, बहुत ही शानदार जो पशुधन है भाई का। तो राजू भाई भी इधर आए हैं, उनसे भी मिलाएंगे और भाई का पूरा एड्रेस पता जानेंगे उससे पहले। और फिर जो भाई के पास जो और भी पशुधन है पच्चीस पच्चीस छब्बीस छब्बीस के जी दूध के, तो उनका भी रिजल्ट कैसा लिया है वो भी सारी बातें करेंगे। और सेल के लिए है नहीं है वो सारी बातें भाई वीडियो में कवर करेंगे भाई। और उससे पहले भाई का पूरा एड्रेस पता जान लेते हैं फिर बात करेंगे सारी। नमस्कार जी भाई साहब।
नमस्कार जी भाई साहब। सबसे पहले आप सभी भाइयों को और आपके जो वीडियो से जो जुड़े हैं उनको मेरा हाथ जोड़कर राम राम।
बहुत बहुत धन्यवाद है जी आपका और आपको भी राम राम जी। तो जी एक बार अपना एड्रेस और पता दुहराएं इधर का गांव का।
मेरा नाम जय सिंह है जी।
जी
फादर्स नेम कैप्टन लक्ष्मीनारायण, गांव Goriya, district Jhajjar.
District Jhajjar. Phone number जी?
नब्बे पचास सतानवे तिरासी उनतालीस।
जी तो आपकी एज कितनी होगी जी?
ये चौवन साल हो गई जी।
चौवन साल हो गए। तो आप शुरू से ही पशुधन रख रहे हो?
हाँ शुरू से रख रहे हैं जी, बचपन से।
काफ़ी शौक रहा है।
हाँ काफ़ी शौक है जी।
तो अभी फिलहाल आपके पास टोटल पशु कितने हैं?
टोटल पशु है तीन तो भैंस हैं और दो कटिया हैं, एक कटड़ा है।
जी जी एक कटड़ा है।
हाँ।
तो कितने दूध गए हैं जी ये?
ये मतलब एक भैंस तो है मेरे पास अभी नौवीं भी आएगी और ये जो दो थनी बोलते हैं,
जी अच्छा नौ बार भी आएगी वो दो थनी है जी।
हाँ इक्कीस और बाईस किलो दूध देती है, मतलब इक्कीस बाईस किलो दूध।
इक्कीस बाईस के जी दो थनी।
हाँ जी।
अच्छा और दूसरी
दूसरी है जी छब्बीस किलो की, छब्बीस किलो।
छब्बीस किलो। तो कहीं ये बात बताएं जी, आपने इतने अच्छे पशुपालक को कहीं रिकॉर्ड भी कराया है?
नहीं, रिकॉर्ड मैंने एक बार काफ़ी साल पहले कराया था और उस टाइम पे जो अ, मेरे पास जो फर्स्ट लेक्टिस में जोटी थी और वो सात महीने की मैंने रिकॉर्डिंग में लगाई तो जो गांव में जो लगाते हैं किसी हाँ सात महीने की ब्याई।
अच्छा हाँ जी जी जी, सात महीने की ब्याही थी। अच्छा,
और उसने उस टाइम पर दूध दिया था सोलह किलो।
सोलह किलो फर्स्ट टाइमर थी।
सोलह किलो फर्स्ट टाइमर और सात महीने की ब्याई।
तो ये देखें भाई कितने अच्छे पशुपालक के पास पहुंचे हैं जो Parveen Murrah Farm चैनल को देख पा रहे हैं। यानी कि आज से कितने साल पहले फर्स्ट टाइमर जोटी, वो भी सात महीने की भाई सोलह के जी दूध पहले भी तुलवा चुके हैं और भी काफी पशुधन आज आप लोगों के लिए देखने को मिलेगा। तो एक बात बताएं जी, उस उसका खरना चल रहा है या कोई और?
नहीं, उसका खरना नहीं है जी, अभी उसका कोई खरना नहीं है।
अच्छा, तो उसमें क्या खासियत थी उसमें ऐसी?
उसमें उसी रोटी तो मैंने मिले नहीं रही। मैं काफ़ी मतलब जो रुपया दिया है तो काफ़ी महंगी महंगी मैंने भैंस ली थी, उस जैसी मैंने भैंस आज तक मैंने नहीं मिली।
हाँ, तो एक बात बताएं जी, आपकी जानकारी हमारे को मिले, वो जो पशुधन था वो कोई सरकारी सीमन का था या कोई पंचायती झोटे का था या कोई सीमन का था?
नहीं, वो मैं मोल लेके आया था जी, मोल लेके आया था, बिलोटा गांव से लेके आया।
मोल लेकर के आए थे बिलोटा। तो बिलोटा गांव में तो और भी काफी अच्छे अच्छे पशु।
हाँ, काफ़ी अच्छी पशु रखते हैं।
ठीक है, तो अभी आज अपने पास सेल के लिए कैसा पशु?
हाँ, सेल की मतलब जो एक जो सेकंड इलेक्ट्रिक में है अभी ये भी आया कि मतलब ये सेल के लिए।
हाँ अच्छा, सेल के लिए। तो फर्स्ट बैच में जो कितना दूध दिया जो अब की बार सेकंड पे आएगी?
इसने अठारह किलो, अठारह किलो।
अठारह किलो। तो इसका भी कहीं रिकॉर्ड कराया या नहीं?
नहीं, रिकॉर्ड कोई नहीं करवाया।
तो आप इतने अच्छे जागरूक भी हो, पहले भी निवास में लगा चुके हो, तो ये आपने क्यों नहीं सोचा?
ये ऐसा है जी, मतलब पच्चीस प्लस भैंस अब वो हो जाएगी ना तभी दूध तुलेगा।
हाँ, किसने बताया ये बात?
ये मतलब अपना खुद का विचार है,
अच्छा अच्छा, आपका ये है कि 25 प्लस जो दूध की ब्यास होगी उसी का रिकॉर्ड कराऊंगा, नहीं तो नहीं।
मेरा खुद का विचार है, मतलब उसके उसका रिकॉर्ड है।
अच्छा, तो दूध तो जी बीस भी बहुत है, पच्चीस की क्यों मन में आई है? इसलिए कि, कि आजकल दूध ज्यादा तुलने लगे, तीस तीस पैंतीस पैंतीस चालीस चालीस।
ये दूध तो तुल रहा है भाई, तीस तीस पैंतीस पैंतीस किलो तुल रहा है, पर मेरा जो विचार है वो तो भाई कुछ कह, कह रहे हैं, मेरे जो समझ में नहीं आ रहा इतना दूध बनाओ किस तरह से भैंस।
हाँ हाँ जी,
और मैं तो छब्बीस सताईस किलो दूध की जो आम चराई में जो दूध दे वह वह उससे न भैंस मान लो।
अच्छा अच्छा,
छब्बीस और सताईस किलो दूध आम चराई में काटा है कंटिन्यू एक जैसी चराई, उस उन्हें भी दिक्कत नहीं हो तो वो दूध मान लो।
हाँ हाँ जी। तो अभी बात करेंगे भाई, भाई ने एक एक बात बताई है। अभी वो पशुधन दिखाऊंगा जो 26 केजी दूध का है, जो फर्स्ट टाइमर ने 18 केजी दूध दिया है और कौन से रिजल्ट है, आपको एक एक पशु करके दिखा। तो ये देखिए दोस्तों, जो मैं फर्स्ट पशुधन दिखा रहा हूँ हमारे पशुपालक साथी का, जय सिंह नाम है और कभी भी मीडिया में वो आगे नहीं आए, कभी भी यूट्यूब पे उनकी वीडियो नहीं देखी। और ऐसे ऐसे पशुपालक जो भाई आगे आना चाहिए, जिनसे काफी पशुपालक साथी सीख सकते हैं। ये देख सकते हो, जो पीठ पुट्ठा देख सकते हो, मैं हमेशा दिखाने की कोशिश करता हूँ कितनी चौड़ाई का है। और हम आपको पछाण भी बताता हूँ, जो पीठ पुट्ठे की चौड़ाई ज्यादा अच्छी होगी तो दूध भी अच्छा पशुधन निकालेगा। अभी दो थनी की बात करते हैं, ये देखें बिल्कुल दो थन है, यानी कि तीसरा थन आपको दिखाई नहीं देगा। और दो थन वाली मैंने ये एक चीज देखी है जयसिंह जी, उसमें थनों में दिक्कत नहीं आती, कभी भी थनेला नहीं बनता, क्यों? और धार मोटी आती है। ये देखा होगा आपने, दूध निकालते दूध भी एक साथ देती है।
बिल्कुल दूध भी अच्छा रहता है जी। हाँ, दूध भी अच्छा रहता है।
तो ये तो 21 केजी दूध की खुद। और देखें भाई, कहीं ये पीछे से देखते हो तो आगे जाओगे तो ये दिखाई देगा कि आगे वाले थन है, पीछे पीछे होंगे।
और पीछे से देखोगे तो पीछे पीछे दिखाई देंगे, यानी कि टोटल दो ही थन है, कहीं आप ये सोच जाओ भाई। तो दो थनी और ये 21 के जी दूध की भैंस जय सिंह भाई के पास है, जो कि एक काबिल तारीफ है। ये कितने दिन की ब्याई होगी जी आपकी बार?
ये आठ महीने की जी।
आठ महीने की। और दूध अभी कितना है इसके?
ये चौदह पंद्रह किलो जी।
चौदह पंद्रह के जी अभी भी दूध तैयार है।
चौदह हाँ तैयार है जी मतलब कुछ कोई भी किसी टाइम तोल सके।
तो ये कोई सेल के लिए भी है?
नहीं साल के लिए नहीं जी।
तो अब की बार क्या बन रड़ा दिया आपने?
हाँ ये हाँ पाँच महीने की होली जी।
कौन से सीमन से कराया?
सिकंदर से।
सिकंदर से। बहुत अच्छा रिजल्ट आपने मिलना चाहिए। सिकंदर काफी अच्छा फेमस बुल है। मैंने एक दो रिजल्ट अपने Parveen Murrah Farm पे भी दिखाए हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया बा, बात है भाई। और ये देखें भाई, जो एक और पशुधन आप लोगों को दिखा देता हूँ, इसको भी उठाएं भाई।
इसको हाँ इसको उठा भाई इसको।
तो ये देखें भाई, आप लोगों को बता देता हूँ, जो 26 केजी दूध वाला पशुधन है, तो जय सिंह जी ने पहले ही बताया था, ये जो अपने ब्यानी से पहले बीमार हो चुकी थी और फिर भी इसने मतलब अच्छा दूध दिया है। तो इसकी भी आप हाइट लंबेट देख सकते हो, पीठ पुट्ठा देख सकते हो।
उसमें लिया।
और टैल की बात करें तो भाई थोड़ी ही मुर्रा नस्ल की बात करें तो उससे आप ये कह सकते हो भाई मुर्रा नस्ल की जो टैल है उससे बाहर है, क्योंकि छः इंच तक चलाते हैं डॉक्टर। तो अगर और बात करूं कदकाठी की और इसकी जो चमड़ी की, बहुत ही बारीक चमड़ी, पतली चमड़ी की है। तो ऐसा पशुधन से हमें ये कह सकते हैं अगर अच्छा ध्यान किया जाए तो अच्छी ब्रीड तैयार कर सकते हैं। तो भाई ने इसे कैसे रिजल्ट लिए हैं वो वो देखेंगे। तो इसके नीचे क्या है जी अभी?
इसके नीचे कटिया है जी।
कटिया है, ये कटिया है।
हाँ जी।
तो ये देखें भाई, एक शानदार जो पशुधन की जो कटिया है वो भी आप लोगों को कवर करता हूं, दिखाएं भाई इधर। ये देखें, काफी अच्छी खूबसूरत जो कटिया है और वो फुल हाइट लंबे का ये मतलब काफ बोल सकते हैं।
ये ये पता ये सीमेंट लगवाया था और नाम का तो हमें पता नहीं कौन सा सीमेंट जो टेका डॉक्टर साहब ने और वो तो पूछ के हम बता दें।
कौन से? अच्छा, हाँ, तो डॉक्टर ने नाम नहीं बताया,
नहीं नाम तो बता थो ध्यान नहीं वैसे।
क्या बोला डॉक्टर?
वो वो, वो भाई जो अच्छा मतलब जो पच्चीस किलो दूध प्लस की है ना उसका झोटा है और उसका भाई फादर भी अच्छा है और अच्छा रिजल्ट आएगा।
हाँ, अच्छा, ठीक है। तो ठीक है डॉक्टर साहब, आपने बहुत अच्छा भाई सीमन रखा है, रिजल्ट भी अच्छा है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, आगे कोई भी सीमन अगर आप रखते हो, Parveen Murrah Farm चैनल को देख पा रहे हो, तो कोई भी सीमन रखें भाई, पशुपालक को जरूर बताएं कि मैं ये सीमन रखने जा रहा हूं। नहीं तो मैं ये बोलता रहता हूं कि भाई अभी पशुपालक खुद ये बात बताने लगे भाई इस सीमन का मेरे को रिजल्ट चाहिए। जैसे कई जगह तो मैं जाता हूँ भाई, बताते हैं भाई मैंने इसका गोलू का रखा है, इसका विधायक का रखा है, जैसे आपने बताया अभी सिकंदर का रखा है। तो ये ऐसे पशुपालकों को बोलना पड़ेगा कि मैंने ये सीमन चाहिए डॉक्टर को, नहीं तो डॉक्टर क्या करते हैं, अपनी मर्जी से जो सी मर्जी है उनके पास सीमन होता है वो रख देते हैं जिनमें प्रॉफिट ज्यादा होता है और वही रखने की कोशिश करते हैं।
बिल्कुल ठीक। बिल्कुल ऐसा।
लेकिन मेरे किसान साथियों ने जागरूक होना पड़ेगा और खुद आपने चयन करना है कि कौन सा बुल आपको अच्छा लगता है। अभी बात करते हैं जो भाई फर्स्ट टाइमर जोटी जिसने 18 केजी दूध दिया है उसके बारे में बात करते हैं। तो इसकी भी सींगों की क्वालिटी देख सकते हो, माथे की बनावट देख सकते हो। जो आपने गाना सुना होगा भाई Solid Body, यानी कि इस पशुधन को देख करके आपको लगता होगा बिल्कुल जितनी भी है ओरिजिनल है, Solid Body है, यानी कि आप इसके कद हाइट के हिसाब से देख सकते हो और पीठ पुट्ठा भी मैं दिखाऊँगा, थनों की क्वालिटी भी दिखाऊँगा। बहुत ही अच्छे शरीर की आपको इसके शरीर के हिसाब से तो ये कह सकते हो हो सकता है ये तीसरे ब्यात की हो, लेकिन ओरिजिनल सेकंड ब्यात की है और वो बहुत ही अच्छा पशुधन दोस्तों, काफी बहुत कम ऐसे ऐसे पशुधन दे, देखने को मिलते हैं। अभी मैंने वीडियो स्टार्टिंग से पहले भी आप लोगों को बताया था कि आपने एक जो राजू करौली की भैंस देखी थी वो भी काफी अच्छी थी और उसी कड़ी में नजदीकी यानी कि आठ दस किलोमीटर दूरी पर ये दूसरा जो पशुधन देखने को मिलता है, यानी कि बहुत कम ऐसा पशुधन दोस्तों रह गए कि गांव वाइज एक एक पशुधन मुश्किल से निकलता है। और वो भी इसने तो मैं ये कहूं बात करूं तो एक गांव में बीस बीस के जी दूध का पशुधन नहीं मिलता जल्दी ही, लेकिन ये फर्स्ट टाइमर जोटी ने
अठारह किलो दूध, दो दांत में, दो दांत में।
अट्ठारह के जी दूध ला है, दो दांत ने वो भी। तो ये देखें, तो मैं तो ये कहूंगा जय सिंह जी आपकी बार चाहे बीस ही दो चौबीस ही दो, जितना भी दूध दे आपने लाइव के माध्यम से या ऐसे माध्यम से रिकॉर्ड जरूर करना चाहिए एच एल डी बी के माध्यम से, ताकि पशु की सनंद बने, एक रिकॉर्ड बने।
हाँ जी, हाँ वो बात ठीक है।
तो मैं एक बात और पूछना चाहूंगा इसकी रिकॉर्ड की, तो आपकी बार ये खुद कौन से सीमन की है अगर पता हो तो?
ये जो पंचायती बुल की है जी।
पंचायती बुल की है। और ये आपकी बार प्रेग्नेंट
हाँ, ये जो बी तीन सौ तीस
बी वन तीन सौ तीस सरकारी का।
सरकारी।
तो ये देखें भाई बी वन तीन सौ तीस का भी हमने शायद सुनरेटी में आपको वो रिजल्ट दिखाया था और बी वन तीन सौ तीस की अब की बार भाई ने भी इसको ज्ञापन कराया है जो कि बहुत अच्छा रिजल्ट है। तो आपने बी वन तीन सौ तीस के बारे में कहां से जानकारी ली?
ये जी वो फोन फान पर मतलब बालका तो गई देख लिया था, बोले ये इस झोटा का सिम इस झोटे कटिया से, इस झोटा कट, यो कटड़ा से।
जी अच्छा अच्छा ठीक है, ऐसे जागरूक हुए, ठीक है, बहुत बढ़िया।
हाँ ऐसे मतलब।
तो अभी खोल करके दिखाते हैं भाई, एक एक क्वालिटी दिखाएंगे इस पशुधन की जिसके आप इंतजार करना चाहते हो और ये सेल के लिए भी है। तो ये देखें भैया जो आपको सेकंड ब्यात का जो पशुधन है आप लोगों को दिखा रहे हैं, थनों की क्वालिटी देखें और अभी तो ब्याने का बहुत टाइम बाकी है और ये कह सकते हैं कि कम से कम मैं ये कह सकता हूँ ये एक एक फीट का जो गैप बोलते हैं वही बना करके आएगी, साइड का भी गैप और भी ज़्यादा होगा। तो दूध का जो रिकॉर्ड था वो बता ही दिया जय सिंह जी ने, 18 के जी फर्स्ट टाइमर ने दूध ने निकाला है। और मैं ये कह सकता हूँ अगर अब की बार इसने सेकंड ब्यात में कम से कम दूध जो बनाना चाहिए तेईस चौबीस के पार अवश्य बनाना चाहिए जो, क्यों जी?
हाँ जी बिल्कुल बनाना चाहिए, आस है जी वैसे।
आस है कि भाई फर्स्ट ब्यात में बहुत अच्छा दूध निकाला है इसने, तो उस हिसाब से भी इसका बनता है इतना दूध निकालना। तो इसकी माँ का भी रिकॉर्ड का पता है जी कुछ?
तेईस चौबीस किलो जी।
अच्छा, इसकी माँ का रिकॉर्ड तेईस चौबीस किलो का रहा है पड़ोसी गांव में ही।
हाँ पड़ोसी गांव में ही है।
तो ये देखें जी, बिल्कुल जो एक एक जो जानकारी है आप लोगों के लिए देने की कोशिश करी है, क्योंकि ये पशु सेल के लिए भी है और मेरे मैं हमेशा प्राथमिकता देता हूँ कि जो पशु सेल के लिए होता है उसकी पूरी डिटेल आप लोगों को देने की कोशिश करूं। तो इसकी मदर जो रिकॉर्ड रहा है वो भी तेईस चौबीस के जी दूध का रहा है। फादर साइड से बात करूं तो पंचायती बुल की ये खुद कटिया रही है। और अब की बार ज्ञापन की बात करूं तो बी वन तीन सौ तीस से ही अब की बार ज्ञापन है, यानी कि जो बच्चा देगी उसका भी आपको फर्ज बनता है, क्योंकि ये तो निश्चित है कि भाई महंगा पशु तो जरूर होगा।
तीन तीन सौ तीस।
तो इसका रेट तो ले जयसिंह भाई ने तय कर रखा है, भाई क्या बताएगा, लेकिन इस पशुधन को मैं ये कह सकता हूँ भाई शानदार पशुधन है। किस रेट का है, कैसे है, ये ये तो भाई एक पशुपालक किसान साथी के हाथ में है भाई, उसको किस रेट में बेचे, कैसे खरीदे। तो लेकिन एक एक चीज़ इसकी मैं दिखा देता हूँ, टैल भी दिखा देता हूँ कि घुटनों से नीचे है, जो सफ़ेद है, बाल ज़्यादा सफ़ेद है, टैल ज़्यादा सफ़ेद नहीं है।
हाँ
ठीक है, टोटल दो इंची की ये सफ़ेद टैल है। तो तो मैं जय सिंह जी इसके रेट के बारे में पूछना चाहूँगा, तो इसका आपने क्या रेट रखोगे इसका?
रेट का तो जी मौका का होएगा ब्याने के बाद।
अच्छा हाँ
और मतलब जो आग लगे उस टाइम पे बताया था भैया जो कितना दूध बना उसे कितना नहीं बना उसे उस हिसाब किताब इसका जो भाई कीमत कम भी रह जाए ज़्यादा भी हो।
जी, ज़्यादा भी रह जा। तो ये देखें भाई, मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में बताया था, जय सिंह जी जो हैं कोई साधारण पशुपालक नहीं है, काफ़ी जानकार हैं, उन्होंने अच्छा पशुधन पहले भी रखा है। तो उन्होंने यही बात बताई है कि मैं इसका रेट आज बताना उचित नहीं समझता, क्योंकि महंगा पशुधन है ये, तो आपने पशुधन को देखने के बाद ही पता चल गया होगा, क्योंकि ऐसा पशुधन का आज रेट मांगना कोई उचित नहीं हो सकता, क्योंकि ये भाई कैसी ब्याती है, कितना दूध बनाती है, और उसके बाद बात करें भाई ये कट्टी लाती है, कटड़ा लाती है, कैसे ब्याती है, और उसी हिसाब से आपने खरीदना भी चाहिए ऐसा पशुधन को। तो इसलिए जो जय सिंह जी ने इसको भाई एक मोल को अपने पास रखा है कि भाई जिस हिसाब का वायर आएगा, खरीदने वाला आएगा, उसी हिसाब से फोन आएगा, उसी हिसाब से ये जय सिंह जी इसको रेट को बताएंगे, क्योंकि आज खरीदेगा तो आज का रेट है, कल खरीदेगा कल का रेट है, ब्याने के बाद खरीदेगा ब्याने के बाद, और दूध तैयार होने के बाद खरीदेगा तो दूध तैयार का रेट है।
हाँ कल का
ठीक है, ऐसा ही है।
बिल्कुल ऐसा ही है।
तो अगर मान ले बात करें जी, कोई साथी है, कोई जानकार होता हो, बगैर ब्याह भी ले सकता है।
हाँ ले सकता है तो जब वो आएगा अब तो देखेगा नज़दीक आएगा तभी रेट होगा।
हाँ, तो एक और बात पूछना चाहता हूँ जी, जैसे ब्याने के बाद तो भाई मैं मानता हूँ भाई रेट बढ़ जाता है, उसका खुआने प्याने का, जापा निकालने का, उसका रिस्क खत्म हो जाता है। तो ब्याने से जो पहले ले, लेता है तो उसमें कुछ बीस पचास हजार का प्रॉफिट फायदा होगा कि नहीं उसको पहला खरीदने का?
हाँ यह तो है करे जी यह तो है करे।
अच्छा, यानी कि ब्याने से पहले खरीदेगा तो उसको जरूर ध्यान रखा जाएगा।
हाँ होता ही है।
ठीक है जी, बहुत अहम जानकारी दी आपने। और मैं ये कहना चाहता हूँ, आपकी इतनी एज होगी, जो नए साथी पशुपालन का काम करना चाहते हैं उनको आप क्या बात बताना चाहोगे?
उनको जी अच्छा पशु जो हम खेती करते हैं ना उसका जो साइड बिजनेस है मतलब जो अच्छा पशु रखना चाहिए।
जी हाँ
और कई बार जिस तरह के हो ऐसा भाई इस साल मतलब शायद समय का आठ मन लेकर देखी लागी तो हमने अच्छा पशु पाल रखा हो तो मतलब खेती में नुकसान हो जाए तो मतलब भाई पशु की अपने भरपाई हो जाए।
जी, पशु तभी काम चल जाए। तो ये देख, हाँ बल्ले बल्ले है।
और दोनों चीज़ अच्छी हो जाए तो जी बहुत अच्छी बात है। बल्ले बल्ले।
तो ये देखें भाई, बहुत अच्छी बात जानकारी दी जय सिंह भाई ने जी कि हमने अब अच्छा पशुपालन का काम इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि खेती बाड़ी के साथ हम पशु पालते हैं तो बहुत कमजोर पड़ता है। एक अच्छा पशु तैयार हो जाता है, वो भी एक किस्म की खेती है।
बिल्कुल।
और भाई के जो लड़के हैं उनको भी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, वो भी साथ में मिल के काम करते हैं जब ये इतना अच्छा पशुधन भाई तैयार रहता है। तो ये बड़े लड़के हैं जी अपने, छोटा।
ये छोटा है जी।
तो भाई क्या नाम है अपना?
मेरा विक्की।
विक्की भाई, क्या काम करते हो आप?
मैं स्पोर्ट्समैन हूँ सर।
स्पोर्ट्समैन। किस चीज़ के?
कबड्डी।
कबड्डी के। कौन सी, छोटी या बड़ी?
छोटी नेशनल स्टाइल।
नेशनल स्टाइल। कहाँ तक खेले हो?
अभी नेशनल सीनियर नेशनल कैंप में था भाई साहब सिलेक्शन नहीं हुआ।
अच्छा, कहाँ प्रैक्टिस करते हो?
अगली बार और प्रैक्टिस करेंगे। मैं अर्जुन स्टेडियम जींद।
अर्जुन स्टेडियम जींद। कौन है कोच साहब?
ये कोच है परमानंद।
परमानंद। तो अच्छी प्रैक्टिस चल रही है, बढ़िया।
अच्छी प्रैक्टिस
तो घर पे कितने दिन में आते हो, कैसे अप डाउन करते हो?
घर पे भाई साहब डेढ़ दो महीना में एक बार।
डेढ़ दो महीने में। तो पशु का रखना बहुत ज़रूरी है आपके हिसाब से, जब ही दूध मिलेगा।
हाँ भाई साहब।
उधर क्या क्या डाइट खाते हो,
भाई साहब देसी डाइट चला है सारी।
क्या क्या चलता है?
दूध दही।
तो दूध कहाँ से लेते हो?
भाई साहब वहाँ पे जो मेरे साथ के जो बंदे हैं दोस्त हैं वो उनके नज़दीक ही है गाँव।
हाँ, नज़दीक है, ठीक है।
वहाँ से आ जाता है दूध घर का दूध
तो उधर क्या रुपए के जी दूध मिलता है?
भाई साहब वहाँ मिलता सत्तर रुपये के जी।
सत्तर रुपये। तो ये देखें भाई, यानी कि एक स्पोर्ट्समैन को भी ज़रूरी है कि अच्छा दूध पिएगा जब ये अच्छी डाइट लेगा, जब ये अच्छा खिलाड़ी बन सकता है। और राजू करौली भी भाई इधर आए हुए हैं। राजू भाई, तो भाई मैंने वीडियो के स्टार्टिंग से पहले आपने जिक्र किया था कि 10 किलोमीटर दूर पर ही राजू करौली का गांव पड़ता, जो कि बहुत अच्छा जो पशुधन भाई के पास है वो भी, और काफ़ी रुपए की कीमत की जो झोटी की बात करें तो यानी कि 25 लाख रुपए की वो झोटी है। और कितने रुपए लगभग उसके 15 कितने 17 बताए हुए, कितने
सत्रह सत्रह लाख।
सत्रह
17 लाख रुपए उसके पहले लग भी चुके हैं।
लक्ष्य
तो ऐसा पशुधन भाई के पास भी है, तो भाई भी इधर पहुंचे। तो राजू भाई, आपके एरिया में ऐसे ऐसे जो आपके पास है, ऐसा भाई के जयसिंह के पा, पास है, तो ऐसे पशुधन और देखे हैं आपने नजदीक?
ना जी, बहुत कम है, रियर केस बहुत ही कम।
बहुत कम रियर।
मान के चलो आप पाँच दस गाँव हमको एक आध निकल के आ जाए तो बहुत ही कम।
हाँ
एक चीज बताऊँ मैं आपने, जय सिंह है ना, जो आज को कौन है, मतलब पंद्रह बीस साल तक पच्चीस साल तक बहुत ही पुराना, मतलब पशुपालक में बहुत ही एक पुराना चेहरा है और मतलब शुरू तो शौक इसका।
हाँ हम्म, हाँ हाँ। हाँ
आज तो भाई वो जी मतलब काफी अपन दस का पंद्रह का बीस लाख का पशु देखने मिल जाएगी, लोगों पैसा घाटा कौन है।
हाँ जी जी।
लेकिन मेरा ध्यान है आज तो मेरे ख्याल से जैसे तेरह चौदह साल होगी इसको झोटड़ी ने,
हाँ सत्रह अठारह
हाँ हाँ हाँ
सत्रह अठारह होली, और वह मेरे ख्याल दो सौ तो खरीदी थी और तेरह लाख रुपया लगा दिया था।
हाँ तेरह लाख।
और यो बंदो तेरह लाख में टूटे को ना
तो ये देखें भाई, ये इतना तगड़ा पशुपालक के आज Parveen Murrah Farm चैनल के पास पहली बार आए हैं। आपने पहले भी कोई वीडियो कवर करवाई है कहीं?
नहीं, कोई नहीं।
कोई
तो ये ऐसे ऐसे मैं हमेशा बोलता रहता हूँ, हरियाणा में पशुपालक छुपे हुए हैं और हरियाणा कोई छोटी मोटी चीज नहीं है, पता नहीं और भी ऐसे पशुपालक होंगे जो छुपे हुए हैं, यानी कि छब्बीस छब्बीस के जी दूध के, और कितने साल पहले ढाई ढाई लाख के पशुधन लेकर के आ चुके हैं, और कितने रुपए लगे बता रहे थे?
तेरह लाख।
तेरह लाख रुपया लग गया था, लेकिन इसने हाथ होने भरी तेरह।
तेरह लाख रुपए। हाँ अभी नहीं भरी। और फर्स्ट टाइमर झोटी मैं अभी आपको बोर्ड में भी दिखा देता हूं, फिर उस हाँ
और ऐसा पशु तो इस दौर बहुत ज्यादा है, मतलब इसका हापा जो आड़ा में टूटिया है, सीधी बात।
और आपको भी जी हाँ। तो एक और बात बताएं राजू भाई, छोटी ही मैं बात पूछना चाहूंगा, आपका पशुधन है ये है, इसमें इसमें क्वालिटियों में क्या अंतर है, क्या ज्यादा है क्या कम है, कुछ बता सकोगे, प्रकाश डालोगे?
भाई जी ये तो देखो कहना मुश्किल है।
नहीं, मैं कोई उसका नहीं कह रहा कि कमी बता दो या और बता दो।
हाँ। मैं मैं बहुत मैं
मैं तो आपको ये पूछना चाहता हूं कि उसमें ये चीज एक्स्ट्रा है, उसमें ये चीज है जिससे पता चले पशुपालकों को। हाँ
यार भाई साहब या देखो अपना पशु सब अच्छा लगा कंपेयर करना गलत है मेरा हिसाब
जी, हाँ, मैं कंपेयर नहीं कर रहा, आप गलत समझ गए। मेरे को जो बताने का मकसद ये था भाई, जैसे दूध वाले पशु की आपने उसमें ये पहचान देखी, उसमें ये देखी, ये टाइप की बात कर रहा था।
दिक्कत कौन मतलब
चलो आप नहीं बताना चाहते कोई बात नहीं।
उस लाइन की जोड़ी भी बढ़िया है।
अभी मैं उसे फर्स्ट टाइमर झोटी की बात करता हूं भाई, जो दिखाता हूं आपको, जो बारह तेरह लाख रुपए लगे बताए हैं।
मुंडिया खड़ा लिया दो हज़ार दो में।
तो ये है जो सामने बोर्ड लग रहा है, सात महीने की ब्याई के भी फर्स्ट टाइमर
ग्यारह ग्यारह दो हज़ार दो।
मैं तो उसके बाद में दूसरी बार
झोटी ने सोलह के जी दूध निकाला था,
हाँ
ले था।
वो आप कैमरे के सामने देख पा रहे हो।
हाँ था वो और मुंडिया खेड़ा लाया था एक बार।
और ये पहले भी 2010 में ये यानी कि उसमें प्रतियोगिता में पहले भी लगवा चुके हैं, तो उधर भी काफी इनाम हासिल करा है।
बाईस में पहले।
तो ऐसे पशुपालक जयसिंह भाई जी हैं और उनके पास फार्म पे डॉग भी बहुत अच्छे अच्छे हैं, वो भी आप लोगों के लिए वीडियो में मैं दिखा। अच्छा छोटा और तो ये देखें भाई, आप जो डॉग देख रहे हो, और अच्छा ये रोहतक चैंपियन भी बना था प्रदर्शनी में।
ये चैंपियन बना था रोहतक। हाँ रोहतक चैंपियन बना जी।
तो ये कौन सी नस्ल है?
हाँ प्रदर्शन ये गद्दी नस्ल है जी।
ये गद्दी नस्ल।
गद्दी।
और वो वाली, अच्छा वो थोड़ा फर्क में है,
वो भी गद्दी है जी। हाँ ये तो वैसे दोनों एक माँ के हैं मतलब।
दोनों एक माँ के हैं लेकिन फर्क बहुत ज्यादा है,
हाँ हाँ अलग अलग ब्यात का है मतलब।
अलग अलग बात में।
हाँ।
अच्छा ये कौन, वो जो इनके भाई लाइन कौन सी है इनकी?
लाइन लाइन तो जो गद्दी बोल, बोलते हैं जो रोड व्हीलर बोलते हैं ऐसी एक गद्दी गद्दी डॉग है ये।
हाँ हाँ
पहाड़ी गद्दा पहाड़ी पहाड़ी गद्दी।
अच्छा, तो एक बार चला कर दिखाई भाई इनको भी देखें। तो भाई ये भी प्रदर्शनी में लगा हुआ है, आप लोगों को आज बता देता हूं।
हाँ ये डॉग।
तो जिसको डॉग का शौक है वो भी काफ़ी खुश हो गए होंगे आज इसे Parveen Murrah farm चैनल पे ऐसे ऐसे डॉग भी आप लोगों को दिखाई दिए होंगे।
थोड़ा अल्लाह लिया।
भाई ये भी पशुओं में आते हैं, जिनको इनका शौक हो जाता है उनको भी रोटी अच्छी नहीं लगती, क्यों जी? अब इनका जी लग जाता है आपके बगैर, जा कोई ये खरीदना चाहे इनको भी।
बिल्कुल। देखो जी जी तो ये छोटा पाला था।
हाँ हाँ
और एक कोई चीज़ ज़्यादा दिन रह जाए से तो जी तो एक बार मतलब भैंस पाला सा तो भी नहीं लगे कई दिन चार पाँच दिन।
हाँ ठीक है।
हाँ।
तो भाई एक एक आपने सारी जो जानकारी है, आज मैं ये कहता हूँ पशुपालन की, तो डॉग भी आ गए, मुर्रा नस्ल की भैंस भी आ गई, आपने बहुत अच्छी जानकारी दी है कि ब्रीड का ये फायदा होता है कि उसकी कॉस्ट भी अच्छी होती है।
बंद है भाई।
तो छोटा लेकर के आए थे, क्या रुपए का लेके आए थे जैसे तीस हजार का छोटा, कितने दिन का?
यो तीस हज़ार क्या आया था जी? तीस हज़ार का। हाँ छोटा तेईस दिन का।
तेईस दिन का तीस हजार का। तो ये देख सकते हो दोस्तों, अगर मैं भैंसे की बात करूं तो भैंस तो दूध देती है, वो खाली खर्चा बढ़ाती है जयसिंह जी, हैं।
हाँ बिल्कुल खर्चा बढ़ाता है जी।
और फिर भी अगर हम भैंसों की बात करूं तो मैं तो ये कहूंगा उनको देखते हो तो भैंस की कोई कीमत ही नहीं हो सकती, क्यों?
वो तो जी बिल्कुल ऐसा ही है।
ऐसा ही ना?
हाँ और ये मतलब जो फीमेल है जो इसकी जो सिस्टर है, वो पाँच महीने के लिए गया था, वो चालीस हज़ार रुपये ले गया था, चालीस हज़ार
ठीक, आ जाओ इधर। हाँ। पाँच महीने की चालीस हज़ार की, ठीक है।
अगर बच्चा बेचने भाई पचास पचास हज़ार का ही बच्चा जाए इसका।
और उसका जो बच्चा, ये जो उसका बच्चा बेचा है मैंने पचास हज़ार का।
ये ब्याई हुई थी जब डेढ़ में, तो यो भी एक बिजनेस है।
हाँ ये डेढ़ डेढ़ महीने का। हाँ। हाँ बिज़नेस है जी ये।
तो ये तो हमारे को आपसे काफ़ी कुछ सीखने को मिला। तो ये देख, देखें दोस्तों, Parveen Murrah Farm चैनल पे एक नई जानकारी आज आप लोगों के लिए जय सिंह ने दी है। यानी कि डॉग भी जो रखते हैं उनको आप अच्छा अगर ब्रीड का रखोगे, अच्छी नस्ल का रखोगे, तो उससे भी आप अच्छा व्यवसाय चला सकते हो। पचास पचास हज़ार का एक बच्चा, यानी कि आठ आठ दस दस छः छः बच्चे हमेशा लिए ले ही आती है ये।
हाँ फिर हाँ ले ले आती है।
लेकिन अच्छे उससे भाई डॉग से क्रॉस कराओ, ठीक है।
हाँ अच्छे डॉग हाँ नहीं, वो जो प्रिय तो जो दोनों बहन भाई हो गए, लाइन एक होगी तो मैं पंजाब में करवा के लाया
हाँ लाइन एक होगी, इसलिए आप दूसरे पंजाब में करा कर कितने रुपए लिए पंजाब में क्रॉसिंग के लिए?
पंजाब में उसने तीस हज़ार रुपये लिए थे जी।
तीस हज़ार क्रॉसिंग के।
हाँ तीस हज़ार करोड़ से।
बस हमारा तो चैप्टर ही ख़त्म कर दो इधर। आपका फ़ोन नंबर बता दो भाई, जो ज़्यादा जानकार हैं जय सिंह भाई से संपर्क कर लेना। मेरे को डॉग के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है और कुछ मैं पूछता नहीं हूँ। भैंसों के बारे में जो एक एक मैंने जानकारी आप लोगों को देने की कोशिश करी है, अच्छे सीमन से क्या बन करा रखी है, अच्छे रिजल्ट के आप पशुधन है। अठारह के जी फर्स्ट टाइमर जोटी ने दे रखा है, जो भी आप खरीदना चाहते हो तो जय सिंह भाई से संपर्क कर लेना। और दो थन वाली भी भैंस भाई के पास है और छब्बीस के जी दूध का पशुधन है, ये आपने देखना है भाई देता किसको है। ठीक है जी, एक बार फ़ोन नंबर एड्रेस पता फिर बताएं।
हाँ जी, नब्बे जो फ़ोन नंबर है नब्बे पचास सतानवे तिरासी उनतालीस। जय सिंह गाँव गोरिया, जिला झज्जर,
ठीक है, धन्यवाद भाई।
हरियाणा।
वीडियो कैसी लगी आपको और भाई का पशुधन कैसे लगे आप कमेंट करके जरूर मुझे बताया करो, और अगली वीडियो कैसी चाहते हो ये भी आप जरूर कमेंट में बताया करो।
धन्यवाद जी।
धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय गुरु।